किसे बनो और किसे उपेड़ो, किसे न पूछो, किसे न छेड़ो घर के अंदर, घर के बाहर, ओजल भी है और है जाहे हर मसला है एक करन्ट, यही तो है यही तो है पैम्ली परन्ट किसे बात की एक हद होती है कमसकर तुमे तो है सास करना जहीज हो कुछ पता है पैसा कितनी मेहनत से कमाया जाता तो मैंसे लड़ रहे हैं जी इस पे खुशोने वाली कौन सी बात है मैंने ना एक मारे निफसियात का बियान पड़ा था तो इसने कहा था मिया बीबी में जितनी ज्यादा लड़ाई होती है उतनी उनकी महपत बढ़ती है तो कितने वर्सों बाद हम लग रहे हैं ना इसलिए कि हम कई वर्सों के बाद मिल रहे हैं मुझे हिसाब किताब चाहिए जाना जरा अपनी मैट्स की बुकला खुबी हिसाब की किताब क्यों तुमने कहा ना तुम्हें हिसाब की किताब चाहिए सुंबल मुझे तुम्हारी फुजूल खर्चियों का हिसाब चाहिए तुम समझते भी हो कि फुजूल खर्ची किसे कहते हैं जी, मुझसे ज्यादा इसे कौन समझ सकता है बीस साल पहले मेरी फुजूल खर्ची से ही शादी हुई थी तुम्हें क्या पता? बचो की तालिम कितनी महगी हो चुकी है बचो की तालिम तुम्हेरे इम्तिहान को क्या बना? वो पापा, इम्तिहान तो ठीक हो जाता है बस रिजार्ट ही ठीक नहीं आता है क्या रिजार्ट है? फर्स दिविजिन फर्स दिविजिन तुमम्हें पता है हमारे मुल्क में कितने division? मुझे पता है तुम्हारा क्या बना? पापा थेर्ड पपी कि टुम पौपी तुम ब॔र्ड में थेर्ड आयो ऑप पपी देखा, मेरा बेटा है नडू ब॔र्ड में थेर्ड है ओ और क्या? यह होती है आदा और क्या चलो मैं तुम सब लोगों को तुम्हारे गिफ्ट्स तिखाना चाहता हूँ अचलो चलो चलो अचलो अचलो तुम्हारी तुम्हारी थर्ड पोजिशन नहीं थर्ड डिविजन आई है मामा इसे देखे ना यह मुझे डरा रही है भाई साब कई दफा सुबह से पूछ चुकें कि बॉबी का रिजल्ट कार्ड कब आएगा मामा कुछ सोचे ना आइडिया थर्ड आने वाले स्टूडन का रिजल्ट कार्ड दिखा देंगे हाँ यह ठीक है वो हमारे कॉलिज में पढ़ता है और उसका नाम भी नवीद है लेकिन उसके पापा का नाम कुछ और है मामा आप भी कुछ हेल्प करें मैं तुम्हारी कोई हल्प नहीं कर सकते सुंबल क्यों नहाम उस इश्टिहारी को फोन करें वो खुशिया अखपार में आया था कि आप जाली डिग्रियां भी मिलने लगी है अश्वालेकम जी खुशिया साभ एज जी मिस्स कान बोल रहे है आहामें डिग्री चाहिए तो कोट में जाए मामा उसे कहें के कॉलिज की डिग्री चाहिए तुम्हारी कॉलिज की डिग्री चाहिए अच्छा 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 वो कह रहा है कि मैट्रिक 4000 आफे 3000 बीए 2000 तो तो बीए के बाद क्या होता है में करो एक हैंतों ने कर दोंक रुख कर दे को अनुद्य के औरहिए तो प एमे एंग्लिश और एमे एकनॉमिक्स की दो दो डिग्रिया लेने वाले को जर्निलिजम की डिग्री बिलकुल मॉफ सुन्बल उससे कहो कि कुछ रियायत करे जी खुशे साहब देखिये प्लीज आप कुछ रियायत कीजिये हाँ इसलिए हम आपके पुराने काहक है ना है जी वो कह रहा है कि अगर किसी मरहूम रिष्टेदार के नाम की डिग्री चाहिए तो फिर फिफ्टी परसंट रियाथ हो जाएगी उनके काड़ पर मरहूम भी लिखा होता है है और क्या वो कहते न फलाने तो मर केमे किया है यसली तो कहते होंगे बाच यह है कि हमें तो एफ ए की डिग्री चाहिए थर्द पोजिशन की गर्मेंट कॉलिज की है जी महां अगर मौका मीली राये तो गर्ल्स कॉलिज पापा को पता चल गया ना तुम गर्ल्स कोलेज में तो पापा रोज मुझे लेने चोड़ने आएंगे चुक्रों नहीं जी नहीं खुशे साब आपको नहीं कह रही है जी नहीं देखिए आप ऐसा कीजिए कि आप एक कार्ड बनवाकर जल्द जल्द हमारे घर पोचा दीजि आपको नहीं एक आपको नहीं जी यह उन पर किसी को पढ़ाया जा रहा है है मैं पढ़ा रही थी हाँ मैं पढ़ाया तो रही थी हाई ना वो हुकूमत ने कहा नहीं है कि हर बड़े लिकी शख्स को चाहिए कि वो मुल्क में खुवांदगी के खात्ले के लिए एक शख्स को पढ़ाए इस लिए बड़े लो हाँ है बेटा तुम होब करके आना हाँ हातम ना किया ना तो मैं बहुत मारूंगी हाँ ओके सुम्बल किस क्लास को पढ़ा रही हो कोई एफए का जिक्र हो रहा था तुम एफए को पढ़ा रही हो माशाला देखो हला कि यह खुद मैट्रिक है अगर उस जमाने का जो मैट्रिक था भाई था वो एफए बीए के बराबर था नसर, यह इतने पुराने जमाने की नहीं हूँ पुराना जो है वो सवाब करकाम है हाँ भी बहुत अच्छी बात है और मुझे बहुत खुशी हुई है कि तुम लोगों के खैलात भी वही हैं जो मेरे हैं मैंने सोचा है कि क्यों नहीं हम एक प्राइविट तालीमी इदारा खोल लें इसके लिए मैंने एक माहरे तालीम को भी गुलाया अच्छा देखो आजम अगर हमारे लाइक को खिदमत होना तो हम हासित क्यों नहीं है वहें बाबी महीं तंब अपना गिफ्टो ले लिया अब हमारा गिफ्ट को बारा है आपको गेफ्ट कौन सा गयर वाब आपके लिए आपस मुअ बढ़ा के रिजल्ट्से बड़ा कि और मुद और क्यां हो सकता सबसे पहले मैं खुद खोलू ठीक है जी पापा आपको कितनी बार बता चुका हूं कि आपकी कोई रिजिस्ट्री नहीं आई आप क्यों मेरा पिछाने चोड़ें आप मेरी बास सुने देखें आप क्या चाहते हैं टाइम क्या होए एक बजा है मेरी गड़ी पे भी एक ही रिए मैशेल्ट कारवारा है तो उथ प्लीज मुझे ही दें आपने क्या सम्जा है मुझे टबरा को ही देते हैं देखें प्लीज मुझे देदे आपको कहा ना हम डाग शिरफ दगर के सरवाकर ही देते हैं कि इससे कोई फरक नि बढ़ने वाला अब हम डाग सिर्फ गर के सरवरा को ही दे गए अब अपने घर के सरवरा तो आप ही हुए ना यही तो है पैमली प्रश्ट अब अब कर दो अब लगा हुए है कियो अब अब तो आप है जो अब लेखाए ना उसको पुछांग लेता हूं अब करते हैं वैसे असल तरीफ के काबिन तो अल्ला की जाथ है देखा कितनी अची बात की जब मैं यह खोड़ गूँ लेता हूं लगी तो बड़ी अची अची गुफ्तबू करता हूं पड़ी लिखा माली कत्मु आपको वाके नहीं पहचा ना इसी लिए तो इज़त कर रहे हैं तो पिशान के इज़त की तो क्या की आपकिस सिल्सले में मैं पहका आखिologists और तलीमिया के सिल्सले में आया हूँ । देखें जी इल्म एक दौलत है और दौलत एक इल्म है दौलत की दौलत वहती है और तालीम की एक लात यह सो सुरी में आपको पहचान नहीं का आप महें तालीम है प्रीज आईए आये बोबी, दो कब चाहे लाना बेटा पारण जी, ये मेरा प्लान है, आप जड़ा देख पीजिए एक नज़र इसमें अगर कुछ नहीं करिश्टिभाण साब के रहा साथ देखिल साबा नहीं कुछ आना ना असल में जब मैं नए कपड़े पहल लेता हूं न मुझे मेरे कारा लगें प्रियांते यहां कैसे? मौला खुछ रखे, आपने खुद ही तो फोन किया था वही एफे वाला केस है आपने तो कहा था कि होंबर करके आजाना होंबर ये बते को ने? जिसे ने फोन पे पढ़ा रही थी वो ये भी अच्छा, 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 तालीम देना सवाब का काम है तुम अपना होंबर के ले क्या है? विलकुल जी, पहले इनाम हो जाए इनाम हाँ, वो मैं इसे इनाम देती हूँ जब ये कोई गलती नहीं करता उस वर मैंने नफसियाद का कहना है कि इस तरह से बच्चों में पढ़ाई में द्रिजस्पी बढ़ती है माफ करना भी बैट तो तुम्हे प्रोफेसर समझा है हाँ, माफ करना वैसे मैंने आजकल हाथ देखने और चादू करतर दिखाने बंद किये हुए है और मेरे बुरानी जानने वाले मुझे परोफेसरी कहते है अच्छा ये उप नोजवान है किसमे है फे में थाट पूजिशन लेना है लेनी क्या है जी, लेनी आप चाहे दिखे ये अपुशिया सहाब वाले मेरे में थाटू है वैसे बढ़ दोए दो ते नहीं नहीं ये सिर्फ बोबी साहब को ही मिलेगा ये सिर्फ बोबी साहब को ही मिलेगा क्या करें क्या वादर बई डाक तो जोग पर अब तक उनका देहां डाग की तरफ नहीं गया। अच्छा प्यू करती हूं कि जुप कर जाके उनकी पास पैठ जाके। तुम जुप कर के बैठो की तो मुझे तो उनकी तवच्चु हो जाएंगे। बीबियां जब तक बोस्ती रहें खाने तवच्चु नहीं देतें तो क्या करूँ पिर मुझे क्या खामूशी से बोलना पड़ेगा। अब आजे क्या हुआ। ममा वो डाग उठा रहे हैं अब क्यो होगा। वही जो भी तक नहीं हुआ। अब जो अब होगा। मेरा ख्याल है हम सब को मिलकर सोचना चाहिए। मिलकर सिर्फ बोला जाता है। सोचा तो अकेले में जाता है। तो फिर हमी अलग सोचना पड़ेगा। आओ मेरे साथ। आओ मेरे साथ। पापा, आपकी फेवरिट स्वीट लाएं, उबर फी ओ थैंक यू बटा आप काम कर रहे हैं इसलिए या बजी बहुत पसंद रहे हैं क्या कर रहे हैं? मेज बहुत गंदी है नहीं है, मैंने सोचा मैं से फाइ कर जो ठोड़ी सी हाँ, मैं कर दो, तो, साफ कर दो आप क्या फाइधा पापा, आपकी पेवरिट स्वीट, बर्ट पी, आप काम कर रहे हैं न? तैंक यू बेटा, जब मैं काम कर रहा होता हूं, सब लोग मेरा कितना ख्यान दो तैंक यू पापा, ये मेज कितनी गंदी हो गई है, उसे साफ तकर तो, नहीं वभी, मुझे काम करना है पेटा, आप जाओ आप मेरे लिए बर्फी लेके आई होगी? आप को केसे पताचाओ? इसलिए कि मैं काम कर रहा हूं, अब आप मेरे साफ करना होगा? जी, आप को केसे पताचाओ? इसलिए कि ये बहुत गंदा हो चुका है, आप प्लीज जाएए मुझे काम करने दीजे सुनिये जी, आप मेरे लिए बर्फी लेके आई होगी? क्योंके मैं काम कर रहा हूं, उसके बाद आप लमेज साफ करना होगा, क्योंके ये बहुत गंदा हो चुका है, आखिर मुझे काम क्यों नी करने दे रहे हैं, आप क्यों क्यों हो रहा है? वापी, हुमा, दुसराच, सबक्या है? क्या हो या भाज जा गगा हो तो क्या हो क्या हो सीबत है ये, काम क्युनी करने दे रहे हैं इसलिए कि आप काम कर रहे हैं तो भी अपकी खिद्मत करuhan जो! वो दरदसर आप क्यूंके आएं है ना आप यहां आगें तो हम इतने खुश हुए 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 इतने खुश हुश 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 हु क्या है यह इसलिए सब लोग बरफी लेके आ रहे हैं मेरे लिए इसलिए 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 और भू मिठा करते हैं चीक है अपने कमरे में जाके दिखो अंदर की चठखनी कितनी मस्बूत है आप नहीं जा सकते हो पिटा आप तो मेमाने खुसूसी हो मामा मेरा तो अट्वास में बदन दुख रहा है वाबी यहां तुम इसे अपने हाथों शुक्रों मेरे ख्याल है कि बरफी उस वत होनी चाहिए ज जशना ही है कि चाहे कॉन बनाएगा? चाहे बब-बब-बोब-बबब बनाएगा रहा हाज कि इस सारे आथ से में यह बी बीब बनाएगा क्या है जब आजो वैटा जी आरहो पापा कितनी खुशी का मौका है ना अजी अब तो मेरे लिए भी खुशी का मौका है पापी के नम्रों के हुसूल के लिए तो हम सब को ये बड़ी मेहनत करना पड़ी है क्या मतलब यह पापा की यह मामा की द्वाओं और फुपो की कोशिशों से मुम्किन हुआ है जो मैंने इतनी मुश्कियों से नंबर ढून के दिया था वो क्या मतलब कौन सा नंबर वो बॉबी के कॉलिज भी दाखले के लिए फोन नंबर चाहिए था ना तो वो हुमा ने ढूना था अखबार में से ये बात थी आचा पापा खोले ना अब कोई खत्रा नहीं अच्छा भई तुम जिद करते हो तो चलो अच्छा नहीं तो जिद्धगी में सिर्फ एक दफ़ा चीनी के साथ चाह पी और वो भी एक दावत में जब चीनी लड़की मेरे साथ बैठी हुई थी उसके बाद मैंने कभी चीनी के साथ चाह नहीं भी जाओ माँ पुपु के लिए बगएर चीनी के चाह लेकर आओ जल्दी जाओ तुम्हारे आने पे हम रिजर्ट कार्ट खोलेंगे है ना क्यों नहीं जल्दी आना जल्दी आना आणा प्रबरे आणा स्थी कुछीख़ा हुआ मामा प्रफाँ क्या है लिए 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 चाह लुटति और रिजल्दी आट गया है वो थर्द देविजिएर्टोहता कोई काम सहीस ही नहीं कर सकता क्या हुआ ता चाय पे गिर गी थी इस पर चाय गिर गी थी खुले ना आप अब यह हुमा क्या इशारे कर रहे हैं यह पूछ रही है कि अकल बड़ी या भैस जहर भैस अकल तो इतनी सी खोपड़ी में रहती है जबके भैस को रखने के लिए इतना वड़ा घर चाहिए होता है अब बड़ा दिमाग है बॉबी का वह निस्वत अगर आम आदमे का दिमाग 10,000 पर आउंस होता ना तो मेरे बेटे का दिमाग एक लाक रुपय आउंस होना था जो चीज जितनी कम होती उतनी महंगी भी होती है पाप अब खोले ना बोबी वैसे तु यह तुमें खोलना चाह इसलिए किसीना मुझ से नहीं कहा के अपने बेटे का काड तुम खुद खोलो मेर तो कोई है वक्री नहीं नहीं सुंबल यह तुम क कैसी बाते हो इंप कर रही है तुम हरा बेटा है बहुत इंटलेजंट है तुम पर गया है ने इथ मुद कर बलकूल नहीं है यह सिर्फ अ कुंप कर देखना चाहती हूं हौना चाहती हूं हुथ जब शीव ने है बोबी तुम्हेि чист बिलकुल नहीं करने भी चाहिए थी पिटर जलो जो मामा से बाफी मांगो और उनसे कहो कि काट खोले जाओ sorry mamma काट खोले जाए गा कि यहां खोलेंगे तो फट जायगा हम किचन में जागे को लेंगे छुरी के साथ पने पटा पुर्दू 149 out of 150 पुर्दू पुर्दू अच्छा मैं तुलता हूँ तुम खोलो वैसे भी तुमे यही जॉब मिलने वाली है तुम मेरी कदरो कीमत से चलती है अच्छा खोलो ना क्या हुआ यह तुम मेरे पुर्फेसर है यह तुम पापा को बता देंगे कि मैं थर्ड नहीं आया अच्छा कैसे पता चला कि मैं प्रोफेसर हूँ वो आपकी शकल से पता चल रहा है हाँ दरसल जब मैं बहुत थका होता हूँ तो मुझे भी यही महसूस होता हूँ अच्छा आप तश्रीफ रखिये ना अच्छा आप तश्रीफ रखिये ना श्लाम अलेकूम चलाप प्रोफेसर शबीर जान बलब कौन सा बलब जान बलब मेरा तखलूस आइस यह आच्छा प्लीज बैठीए आईए माफी चाहता हूँ मुझे फुद हाजिर होना चाहिए था आपके पास मैं दर असल एक प्राइविट कॉलिज चलाना चाह रहा हूँ तो मैंने सोचा आप से रहनुमाई हासिल कर ली जाए इस सेलस्ले में कुछ काम किया है मैंने अच्छा अच्छा बस प्रोफेसर साब मिलजुल के काम करेंगे मेरे पास पैसा है आपके पास तजरुबा चंद सालों बाद आपके पास तजरुबा होगार मेरे पास पैसा मेरा मतलब है दोनों को ही फायदा होगा जी मेरे तलबा पढ़ाई में हमेशा नंबर वन होते हैं माशालला इस बार FMA बोर्ड में मेरे स्टूडन्ट ने थर्ड पोजिशन हसल की है बाबी आपका स्टूडन्ट है कौन बाबी बाबी मेरा बेटा नवीद उसे हम घर में बाबी कहते हैं अच्छ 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 नवीद आपका बेटा है जी जी बड़ा ही सादत्मन बच्चा आप उसे बुलाईए कहिए के प्रोफेसर जाने बलब आए जी क्यों नहीं बेटा बाबी को बुलाओ, उनके प्रफेसर साभ आयए है वो तो नहा रहा है बो नहाँ राए सी यप हाद腹 आ अधिए उसे को जल्दी आए जल्दी आए क्या का इत्व है भाई सहाब आप बाबी को क्यूं बुला रहा है भई उनके प्रोफेसर साहब आये है, मिलना जा रहे है उससे बॉबी सो रहा है? बॉबी नहा के सो रहा है नहीं, बॉबी सो के नहा है बॉबी सो के नहा है, ये नहा के सो रहा है, उससे बुलाओ, उसके प्रोफेसर साहब आये है नहीं नहीं फिर कभी मुलाखात हो जाएगी मुझे इस वक्त जरा जल्दी नहीं उन्हें जल्दी है प्रफेसर साब को बहुत जल्दी है नहीं कोई जल्दी नहीं हूं कोई जल्दी नहीं हूं कोई जल्दी नहीं है प्रफेसर साब है उसके प्रफेसर साब है बच्चे ने गया पिरतों प्रेंपादी हैं आपज़ के लिए भीस जलदी है यह भी बछयाइ है लोगlot इन खुछ दो नहीं आ रहा है। लेकिन प्रोफएसर की यादाश के गर बहुत अच्छी है यहू, तो बॉटा तो फॉटा धर मैं प्रफेसर हीए। खुदाओ आपिस। परुवत्याओबी? आजो, चलेगे हैं, प्रुफेशनसाभी लोग। बोबी, अफ़ो बोबी, मैं काम से तुम, तुम्हारे प्रोफेसर साब आये थे, इतनी तारीफ कर रहे थे तुम्हारी में बहुत हुश हो, इसकी तो हर कोई तारीफ हें कर रहा होता है, माशाळाला पढ़ा कुछा है, जी हाँ, कमरा इंतिहान में सब लोग जब लिख रहे ह अब इसकी तारीफ है, इसलिए तो ये जवाब नए तो आपकी आवाज का, जी जी, इसलिए पापा, हाँ, इसलिए तो अच्छा दो अच्छां, मैं इसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, ये मेरी कुलास का सबसे नाप सुड़ना एक सुड़ना वो मुश्किल थर्ड विजिन में पास हुआ था ठाप? इह?